साहित्ति कहानियों की श्रिंख्ला में आज कथा साहित्ति में सुनिये मालती चोशी जी द्वारा लिखी कहानी बुझे हुए दीब और तूटती आस्थाएं चाए का पानी गैस पर चढ़ा कर उसने फ्रिज में जहाका दूद का कहीं पता ना था किचन प्लेट फॉर्म पर दूद का खाली बरतन ही मिल जाता तो वो उसे खंगाल कर चाए में डाल देती पर वह तो आधा दरजन कब प्लेटों के साथ सिंक में पड़ा था उफ ये आदमी दिन भर में कितनी चाए पीता है कम से कम यह तो सोचना चाहिए कि स्कूल से लौटने के बाद उसे भी चाए की तलब होगी खास कर आज जब कि उसका शनिवार का व्रत है यह भी नहीं हुआ कि सामने की गुम्टी से एक पैकट ही लाकर रख देते दूद खत्म हो गया क्या उसने जान भूच कर पहारा कर पूचा पती ने टीवी से नजरें हटाए बिना ही जवाब दिया फ्रिज में नहीं है ना तो खत्म ही हो गया होगा आधा लीटर तो लेती हो उसका भी पंचनामा करने पैट जाती हो वो भुन बनाते हुए भीतर लोट आई हूँ ये आधा लीटर दूद भी कैसे जुटा रही हूँ मैं ही जानती हूँ पर उन्हें तो तीन दुनिया से कोई मतलब ही नहीं है सब कुछ उसके भरोसे छोड़कर वो निश्चिन्थ हो गये है उसने किसी तरह वह काली चाए ही कटक ली और फ्रेज में से लौकी निकाल कर छीलना शुरू कर दिया कुछ देर बाद पती देव भी तर आए तुम्हारी चाए बन गई क्या दूद तो है ही नहीं चाए काह से बनेगी शिट मैं सोच रहा था अपने लिए बनाओगी तो दो घुट मैं भी ले लूँगा दूद ला दीजी अभी बना देती हूँ सुभा थोड़ा जादा ले लिया करो ना घी और मक्षन तो तुम्हारे राज में सपना ही हो गये है पर कम से कम चाय तो मन भरके पीने दो सबजी काहे की बना रही हो लौकी इससे सस्थी कोई सबजी बाजार में नहीं है क्या ये आपसे किस ने कह दिया कि लौकी सस्थी है एक आदमी को छोड़कर बाजार में कुछ भी सस्था नहीं है दाले सोना हो रही हैं और प्याज आकाश चू रहा है सामाने आदमी का तो जीना ही दुभर हो गया है बड़बडाते हुए उसने कटी हुई लौकी एयर टाइट टिपे में डाल कर फ्रिज में रख दी और कहा अपनी पसंद की कोई सबजी ला दीजे फटाफट बना दूँगी मुझे पहुत भूक लग रही है सुभा से सिर्फ दो केलों पर हूँ तो ये वरत उपवास करने के लिए किसने कहा था क्या मैं अपने लिए कर रही हूँ अगर मेरे लिए कर रही हो तो मत करो यही चीजे मेरा रास्ता रोकती है मतलब तुम्हारे पुण्य आड़े नहीं आते तो कब का चुमंतर हो गया होता मैं भी छूट जाता तुम भी आजाद हो जाती बस चप भी देखा कि विवाद ज़रा ज़ादा कहरा हो गया है या कि अपना पक्ष कमजोर पढ़ रहा है तो जट से मरन द्वार पर जाकर खड़े हो जाते हैं शुरु-शुरु में तो वो डर जाती थी पर अब इस emotional blackmail का उस पर कोई असर नहीं होता बलकि कुछ सा ही आता है इच्छा होती है कि कह दे मनना है तो जाकर मरो ना बार बार धमकी क्यों देते हो ऐसे जीते जी भी तो मुझे कौन सा सुक दे रहे हो पर कहने ही पाती संसकार आड़े आ जाते हैं फिर डर भी लगता है वैसे ही दिमाग खराब चल रहा है अगर बात लग गई और सच मुझ कुछ कर बैठे तो वो जिन्दगी पर अपने को माफ नहीं कर पाएगी घर वाले खा जाएंगे सो अलग बाहर टीवी की आवास फिर से आने लगी थी वो समझ गई कि वे बाजार नहीं जाएंगे अपनी सिगरेट लेने चले जाते हैं यही कनीमत है नहीं तो उसे ही पान के ठेले पर भेज देते उसने लौकी बाहर निकाल का चौक दी दाल चाबल का कुकर लगाया आटा गूंद कर रख दिया और बरतन साफ करने में चुट गई जितनी तेजी से उसके हाथ चल रहे थे उतने ही रोष से वो भुनबना रही थी जानते हैं आजकल महरी नहीं है फिर भी बरतनों का ठेर लगा देते हैं हार पार नई पतिली निकालेंगे महरी होती तो बिदख कर भाग जाती पर ये चुट बिना पैसे वाली नौकरानी है न ये भाग कर कहां जाएगी उसे तो यहीं खटना है तवा गैस पर रख कर उसने प्लेट लगा दी और खाने के लिए आवास दी उसकी पूरी रोटियां बन गई पर वे नहीं आये फिर उसने अपनी भी प्लेट लगा ली और आवास दी वे भी तर आये तब तक वो एक रोटी खा चुकी थी उसे सर्च मुझ जम कर भूख लगी थी वे बेमन से थाली पर बैठे और कौर चुबलाते रहे अपनी नाराजी को नापसंदगी को जाहिर करने का उनका यह तरीका था पर उसने ध्यान नहीं दिया वो अपना पूरा खाना खाकर ही उठी खाना खाते हुए उसे याद आया कि दो दिन से बड़े भईया का पतर आया पड़ा है उन्होंने एक दो पते दिये थे पूछना चाहती थी कि वहाँ समपर किया या नहीं पर उनका मूट देकर चुप रह गई इस समय पूछना बर के छटे में हाथ देने जैसा ही था वैसे भी आजकल बड़े भईया का नाम लेते ही उन्हें आग लग चाती है कहते हैं तुम्हारे भईया तो चाहते हैं कि मैं उनके दोस्तों के दफ्तर में चपरासी बन जाओं यह सच है कि भईया बहुत अच्छी नोकरियों के प्रस्ताव नहीं दे पा रही थे पर यह सोभाविक ही था ना इतनी अच्छी नोकरी थी वह नहीं रह पाई अब जो भी मिलेगी वह दोयम दर्जे की ही होगी न कम से कम उसी काम चलाव रूप में तो स्विकार किया जा सकता है खाने के बाद उसने परतन साफ किये रसोई समेटी रोज तो सुभा के लिए सबजी भी काट कर रख लेती थी पर आज खर में कोई सबजी नहीं थी वैसे भी कल इतवार था उसे स्कूल जाना तो था पर देर से कमरे में आकर उसने पिस्तर ठीक किया और कल के लिए बैग भर कर रख लिया कारिक्रम तो छे बजे से है पर स्टाफ को दो बजे बुलाया है उसके जिम में रंगोली है स्टेज की सजावट है गमलो का कलात्मक सैयोजन है यह सब करते कराते उसका हुलिया ही बिगड जाएगा पांच-दस मिनट चूप ही मिलेंगे उसमें उसे तयार होना है इसलिए एक अच्छी सी साड़ी कंगी, कील कांटे थोड़ा सा मेकप का सामान फेसवाश, नैपकेन सब रख लिया और बैक अलमारी में छुपा कर रख दिया अभी देख लेंगे तो शुरू हो जाएंगे किसे रिचाने जा रही हो अब चार लोग आएंगे तो उनके सामने खिल-खिलाती तो नहीं जा सकती ना मैं पर आज कल उसका सजना सवलना एकदम संधी के घेरे में आने लगा है सोने से पहले एकाल सेरियल देखने की उसकी आदत हुआ करती थी पर अब तो टीवी उसके हिस्से में ही नहीं आता कोई ना कोई मैच हमेशा चलता ही रहता है मैच ना हो तो फार्मूला वन रेस वह भी ना हो तो डबलू डबलू एफ तो है ही पहले वाला समय होता तो वो अपने लिए अलग से एक टीवी ले लेती पर पहले वाला समय होता तो पती दिन भर घर में क्यों दुपका रहता आजकल वैसे तो उसे टीवी से चड़सी होने लगी है पर रात में उससे बढ़ा सहारा रहता है वो तो मनाती है कि ये बुद्धू बक्सा कभी बंध ही ना हो रात पर चलता रहे वह चलता भी है शायद पर देखने वाले का धहरे चुक जाता है इधर टीवी बंध होता है उसकी चाती में डर के बगुले से उटने लगते हैं देहशत से उसका खुन जमसा चाता है दिन भर पे चारा सा दिखने वाला यह आदमी रात में एकदम दरिंदा बन जाता है उस देवयपार में प्रेम दो खेर होता ही नहीं है वासना का पुट भी नहीं होता होती है केवल नफरत तिरसकार लगता है जैसे जमाने भर का प्रतिशोद वो उसे लेना चाहता है पति के इस आक्रमा करवये से उसकी सारी समवेदना इस्चिथिल हो जाती है तब उसे और कुसा आता है कहता है अब मैं कमाता नहीं होना इसलिए तुम्हें मुझ में रस नहीं रहा लड़ चगड़कर पती तो मजे में सो जाता है और त्रिप्ती के खराटे फढ़ने लगते है पर उसे सारी रात नीन नहीं आती सोचती है इस तरहां रोज-रोज मरने से अच्छा है एक बार की सब कुछ खत्म कर दे पर फिर मासुम सुयश का चहरा आँखों के सामने आ जाता है उसे किसके भरोसे छोड़ जाएगी वो इस अकर मरने आदमी के माना कि इस समय मामा के यहां अच्छे से पल रहा है पर उसे सारी जिंदगी तो वोही नहीं रखा जा सकता न उसे कभी तो अपने घर अपने लोगों के बीच लाना होगा उन दिनों पती एक आए एक खर बैठ गए थे दफ्तर जाना उन्होंने एकटम बंद कर दिया था जब भी कुछ पूचा वे जैसे काटने को दोड़ते थे आमादनी के स्रोत एकटम सूप गए थे कभी शौक से एक छूटी मोटी नौकरी कर ली थी वही अब संजीविनी का काम दे रही थी पर उससे पूरा तो नहीं पढ़ता था ना पती से छुप कर ही फिर उसने पती के एक कुलिक से भेट की पता चला गबन के मामले में नौकरी से निकाल दिये गए हैं उसके तो पैरों तले की जमीन ही खिसक गई उसी व्यक्ति के साथ वो फिर बौस से मिली उन्होंने रूखे लहजे में कहा जाच चल रही है पूरी होने पर आपके पस नोटिस आ जाएगा उसने आखों में आशु भर कर पूछा क्या अब कुछ नहीं हो सकता बौस कुछ नरम पड़े बोले देखिए हमारे पुराने करमचारी हैं इसलिए अभी तक हमने पुलिस में रिपोर्ट नहीं की है अपने हिस्तर पर चाच कर रहे हैं अगर रकम भर दें तो चाच रोक दी जाएगी पर दुबारा काम पर लेना तो नामुम्किन है उन्होंने जो रकम बताई उसे सुनकर उसकी आँखों के आगे अंधेरा चा गया उसने दोनों जेट लोगों को खबर की उन दोनों में से कोई भी नहीं आया ना उन्होंने कोई मदद की पेशकश की उल्टे उस पर आरोपों की उपदेशों की चड़ी लगा दी तुम्हारी अंगिनत फरमाईशों के चलते उसे आज नौकरी से हाद धोना पड़ा है आत्मी को चादर देखकर पाउं पसारना चाहिए तुम जैसी औरतों के कारण ही देश में भस्ता चार पाउं पसार रहा है पती बिचारे करें भी तो क्या करें वे दोनों बड़ी आसानी से यह भुल गए कि सबसे ज़ादा फरमाईशें उन्हें लोगों की ओर से आती रही है बेटिया की शादी तै करती है तुम्हारे भरोसे ही वर्पक्ष की सारी मांगे स्विकार कर ली है बेटे की एड्मिशन करानी है कुछ भेज सकते हो दूसरी मंजिल बनवा रहा हूँ मदद करनी पड़ेगी मतलब यह है कि जब भी इन लोगों के यहां से पतर आये है किसी मांग के साथ ही आये है कई बार उसने एतराज भी किया तो पती ने डपड़ दिया जिस से आशा होती है जो देने लायक होता है उसी से मांगा जाता है सबकी आखे मुझ पर लगी होती है उन्हें कैसे निराश कर दूँ आज जब अपने पर समय आया है तो उन लोगों ने बड़ी निर्ममता से हाथ उंचे कर दिये है हार कर फिर उसने सारी लाच शरम ताक पर रखकर बड़े भईया को PCO से फोन किया था वे कृष्ण की तरह एक ही पुकार पर दोड़े चले आये थे आते ही उन्होंने सारी कमान समभाल ली थी और पता नहीं कैसे सारा मामला सुर्टा लिया था जाने से पहले भईया ने घर में छे-ाट महिने का राशन पानी तेल साबुन सब भर दिया था फिर बोले देखो तुम्हारी यह लड़ाई अभी शुरू हुई है बहलनम भी चलेगी वह तुमें ही लड़नी है पर इस आपा धापी के बीश तुम क्या इस बच्चे पर ध्यान दे पाओगी उसका सहमा हुआ चहरा देखकर मेरा तो कलिजा मुह को आ रहा है यह सब सहने की उसकी उम्र नहीं है उस पर इन परिस्थितियों का विप्रीत प्रभाव भी पढ़ सकता है इसलिए इसे मैं अपने साथ ले जा रहा हूँ जब सब ठीक ठाक हो जाए तो इसे खुशी-खुशी ले आना भाईया के इतने अनंत उपकार थे उस पर की मैं वहम मना नहीं कर सकी और यह भी तो एक उपकार ही था अब कई बार मन होता है कि उसे फोन करके पूछे बेटा, तु मजे में तो है ना मामा पहले की तरह प्यार करते है ना मामी लाड करती है ना गुस्सा तो नहीं करती समय से खाना वगेरा तो देती है ना मामा के बच्चे तंग तो नहीं करते फिर उसे होश आता है कि वो तो बाहर से फोन कर लेगी पर बच्चा तो सब के बीच में बैठ कर जवाब देगा ना तब क्या वो अपने मन की बात कह पाएगा कई बार सोचती है कि किसी इत्वार के छुटी में आचक जाकर बच्चे को अपने आँखों से देख ले पर अगर वो खुश ना हुआ तो क्या उसे छोड़ कर आ पाएगी उसका कुमलाया चहरा क्या एक शण के लिए भी उसकी आँखों से उजल हो पाएगा कितनी बार इच्छा होती है कि पती के साथ बेटे की यादों को शेयर करे पर पती तो अपने आप में ऐसे सिमट गए हैं कि उनकी दुनिया में बेटे के लिए भी जगा नहीं है सुभा उठी तो सिर भी भारी था और बदन भी तूट रहा था पर उठना तो था ही इतवार होने के बावजूद भी आराम की कोई गुंजायश नहीं थी नौकरी पेशा औरतों पर तो छुट्टे का दिन और भारी पड़ता है उसे भी हफते भर की सबजी लानी थी हफते भर के कपड़े धोने थे चादरें बदलनी थी पर्दे बदलने थे पती देव के लिए संडे स्पेशल नाष्टा बनाना था और आज तो दोनों वक्त का खाना भी बनाना था सब कामों से निव्रित होकर उसने पती को खाने के लिए बुलाया तो बोले आज तो संडे है यार और अभी तो नाष्टा किया है मैंने बताया था ना मुझे आज जाना है तो तुम जाओ मैं खालूंगा उसने फिर खाना खाया कपड़े बदले अपना बैक उठाया और बाहर वाले कमरे में आ गई पती देव, हस्बे मामूल आराम कुर्सी में लेटे सिगरेट फूंक रहे थे और टीवी देख रहे थे उसने स्टेंटर टेवल पर पड़ा रिमोट उठा कर टीवी की आवास बंद की और कहा मेरी बात सरा ध्यान से सुनिये बोलो उसकी और बिना देखे पती ने कहा खाना सब टेवल पर लगा दिया है जब भूक लगे तो खा लेना जो आग्या रिमोट दो मैंने बताया था ना कि आज हमारे यहां कल्चरल प्रोग्राम है शाम को लौटने में देर हो सकती है तो मेरा इंतजार मत किजिएगा समय से खाना खा लिजिएगा कैसरोल में फुलकों के नीचे शाम के लिए पनाठे हैं और सबजी सुनिये रात को लौटने में तेर हो सकती है और मैडम अकेले आने नहीं देंगी तो अगर कोई मुझे छोड़ने घर तक आए तो उनके सामने ही शुरू मत हो जाना बाद में जो कहना होगा कह लीजिएगा पिछली बार का ताना दे रही हो यही समझ लीजिए उस दिन बस खराब हो जाने से पिकनिक से लौटने में देर हो गई थी सबके घर से फोन पर फोन आ रहे थे पर मेरे घरवालों ने मुझे भगवान भरों से छोड़ दिया था स्कूल में हर एक के घर से कोई न कोई लेने पहुचा था पर मेरे यहां से कोई नहीं आया मैडम ने फिक्र मंद होकर मेरे साथ किसी को भेजा तो आप उनके साथ बत्तमीजी से पेश आया यही ना वो कुछ नहीं बोली वह सारा प्रसंग याद करके उसका तन बदन इस समय भी जल उठा था मेरी वजहां से बहुत परिशान हो ना तुम बहुत तंग करता हूँ ना मैं तुम्हें इसलिए सोचता हूँ कि ये खेल खत में ही कर डालू तो अच्छा मैं भी यही सोचती हूँ वे चौके इतनी उप गई हो मुझसे हाँ बहुत उप गई हूँ आपसे भी और अपने आपसे भी आपसे ही नहीं इस जिंदगी से तंगा गई हूँ सुभा से शाम तक खटती रहती हूँ पर चैन का एक पल प्यार का एक बोल नसीब नहीं होता बस वही ताने उलहाने आप तो सिर्फ मरने की कोरी धमक्या देते हैं पर मैं इस मरनान तक पीड़ा से रोज गुजर रही हूँ पर मर नहीं पाती क्योंकि मरने के लिए भी हिम्मत चाहिए यह एरोगैरों के बस की बात नहीं है वो समच नहीं पा रही थी कि यह सब वो किस के लिए कह रही है अपने लिए या पती के लिए पती को भी शायद यही असमन जस था तब ही उनका ध्यान उसके कंदे पर लटके बैक की ओर गया राथ को गर लौटने का इरादा नहीं है क्या ना लोटूंगी, तो कहां जाऊंगी, इच्छा हो या ना हो, आना तो यहीं है, फिर ये बैक किसलिए, बताया था न, शाम का कारिकरम है, बदलने के लिए एक साड़ी रख ली है, तुम्हें स्टेश पर तो नहीं जाना है न, तो क्या महमानों के सामने भूत नी सी गूमती रहूं, अभी चाते ही मुझे काम में जुट जाना होगा, शाम तक तो मेरा हुलिया देखने लायक हो जाएगा, साड़ी ले तो जा रही हूं, बदलने के लिए समय मिले तब न, मिलेगा जी, खूब समय मिलेगा, कपड़े बदलने का भी, और मुरीदों को रिछाने का भी पती ने कुछ सित कटाक्ष किया, अब कौन रिछेगा मुझ पर, उसने चपल पहनते हुए कहा, मेरी सारी रौनक तो इस घर ने सोख लिये है, कहते हुए वो बहार निकल आई, और उसने अपने पीछे दरवाजा जूर से बंद कर लिया, उसे लग रहा था, कि अब अगर एक भी शब्द उसने सुना, तो वो पागल हो जाएगी, सड़क पर आखर उसने एक बार खुल कर सांस ली, और सारे अप्रिये प्रसंग को दिल से जटक दिया, एक बार स्कूल पहुचने के बाद तो कुछ सोचने विचारने का समय ही नहीं मिला, सारे काम, मुबाएं उसक इस कला में परंगत कर दिया था, पूरा एक खंटा लगा था, स्टेज के सामने उस सुन्दर कलकृति को उकेरने में, उसके बीचों बीच दक्षिन भारतिय धंका, पीतल का बढ़ा सा दिपक रख दिया गया, फिर स्टेज को फूल मालाओं से, आमर पत्तों के तोरण से, गेट से लेकर स्टेज तक गमलो की सुन्दर कता लगाई गई, जगा जगा अकरबतिया खोंस दी, ताकि वातावरन सुगंदित बना रहे, यह सब करते कराते, साड़े पांच कब बच गए पता ही नहीं चला, वो भाकर स्टाफ रोम में पहुंची, अपने लंबे खने बा पतन लोर हलका सा मेकप किया, होंटों पर लिप्स्टिक फेरते हुए अनायास हाथ काप गए, लगा कि पते परमेश्वर दरवाजे से छांक रहे हैं, और उनकी आखों में वही कुछ सित्म्यंग चलक रहा है, तैयार होने के बाद उसने मोतियों की एक लड़ी गले में टा बड़े भईया, जब सारा काम सुल्टा कर वापस जा रहे थे, तो वो उनके पास चाकर खड़ी हुई, अपने कहनों का पर्स उसने भईया के सामने उलट दिया, और कहा, भईया मैं नहीं जानती आपने कितना खर्च किया, और कहां से किया, उनका अंशतह भुकतान भी भईया का चहरा एक्तम तम-तम आ गया, आखें अंगार हो गई, पगला गई हो तुम, मैं तुम्हारे कहने लूँगा, उसका चहरा इतना सा निकलाया, आखें टपडबा गई, कुछ शन बाद भईया का आवेश भी थोड़ा ठंडा पड़ गया, बोले, on the second thought, मैं सोचता यह कहने ले ही चाओ, सुयश की अमानत के रूप में, यह मेरे पास सुरक्षित रहेंगे, यहां रखना ठीक नहीं है, वे लोग किसी भी दिन तुम्हारे घर की या लौकर की तलाशी ले सकते हैं, लेकिन अब तो सारा मामला सुलच गया है ना, पर अभी उन्होंने हमें क् चिट तो नहीं दी है ना, बस यही कह सकते हैं कि फिलहाल खतरा टल गया है, हे भगवान, तो क्या सारी जिंदगी इसी सांसत में जीना होगा, जैसा की तै था, कारे करम ठीक दस बजे समाप्थ हो गया, सामान उठाते धरते, लड़कियों को पालकों के सुपुर्द करते कर जैसा की अंधेशा था, चलते समय मैडम ने तिवारी को उसके साथ कर दिया, उसने भी पहसबाजी नहीं की और चुप चाप स्कूटर पर बैट गई, चो राहे पर आते ही उसने कहा, तिवारी जी मुझे यहां उतार दीजिए प्लीज, मैं रिक्षे से घर चली जाऊंगी आप भी अब घर चाएए, बहुत देर हो गई है, इत्मिनान रखिये, मैडम को कुछ पता नहीं चलेगा तिवारी जी ने ज़रा भी हीलो हुज़त नहीं की, लगा कि वे बेमन से ही इस काम के लिए तैयार हुए थे उतनी रात में रिक्षा मिलना जरा मुश्किल था, पर वे सोजन्यवश उतनी देर उसके साथ खड़े रहे उसके रिक्षा में बैठते ही हाथ हिला कर विदा हो गए, रिक्षे में बैठने के बाद उसे घर की सुधाई वह सब यादाने लगा, जो चलते समय हुआ, वे सारे समवाद जो उन दोनों के पीछ हुए थे आज कुछ ज्यादा ही तीखा, ज्यादा ही कड़वा पोल गई थी वो ये तक कह दिया था, कि आप तो मलने की कोरी धमग्यां देते रहते हो कहीं इस बात को सच मुझ दिल से लगा लिया हो तो, सच मुझ ही कुछ कर लिया हो तो और कुछ नहीं, तो घर ही चोड़कर निकल गए हो तो आधी रात को वो कहां ढूंडने जाएगी, और मिलेंगे भी तो पता नहीं कहां, कि सावस्था में नाना तरहा की आशांकाओं से उसका दिल धड़कने लगा, कलेजा मुझ को आने लगा घर पहुँचते ही पहले उसने रिक्षे से बाहर जाका, खिड़कियों के पर्दों से भीतर का प्रकाश छनकर बाहरा रहा था मतलब घर पर तो हैं, पर कैसे हैं, किस आवस्था में हैं, पैसे देकर जब रिक्षे को बिदा कर दिया, तब उसे टीवी की आवास सुनाई दी शायद मैश के आखरी ओवर्स चल रहे थे, प्रेक्षकों की उच्षुकता चरम पर थी, यह शोर से जाहिर हो रहा था उसने खिड़की से चांकर देखा, शिरिमान जी बदस्तोर आराम कुर्सी में लेटे सिगरेट फूंक रहे थे और मैश देख रहे थे तभी फिल्डर के हाथों एक कैच छुटा, और पती ने इतनी भतिकाली दी, कि उसके कान जंजना उठे, उसके तन बदन में तो जैसे आख लग गई ची, ये आदमी है या चिकना घड़ा, क्या इसकी रीड में हड़ी ही नहीं है, क्या मान अपमान सब उठाकर इसने खूंटी पर टांग दिये हैं, और इस अकरमर्नय बेशरम आदमी के लिए मैं पूरे रास्ते चिंता करती आई हूँ, देवी देवता मनाती चली हूँ, क् बेगरत आदमी के साथ कोई एक छट के नीचे कैसे रह सकता है, घंटी बजाने के लिए उठा हुआ उसका हाथ अपने आप नीचे आ गया, और वो वहीं सीडियों पर धम से पैट गई, अभी आप मालती जोशी जी द्वारा लिखी कहानी, बुचे हुए दीब और तूटत की आस्थाएं सुन रहे थे, मालती जोशी जी की अन्य कहानिया आप कथा साहित्य की प्लेलिस्ट में जाकर सुन सकते हैं, कथा साहित्य में साथ पनाई रखने के लिए धन्यवाद